नमस्कार मित्रों, आज हम एक बार पुनः खड़े हैं मध्य प्रदेश के रीवा जिले के डभौरा थाना परिसर में, जहां 23 जून 2022 को एक विधवा युवती के साथ जबरदस्ती रेप करके और उसे मोटरसाइकिल से रौंद रौंद कर और उसकी हत्या करने का भरसक प्रयास किया था। यह तो संयोग था कि उसी दिन उसी समय किसी ने 100 नंबर को डायल किया और 100 डायल रात को ही पहुंची और उसके बाद उसको किसी कदर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र डभौरा में भर्ती कराया गया था और रात को ही उसको मरणासन्न स्थिति में रीवा के लिए रेफर किया गया था, जहां डभौरा थाने का स्वीपर रज्जन कोल स्वयं यह बयां कर रहा है, जो कि पीड़िता को लेकर के जा रहा था एम्बुलेंस से। वह कह रहा था कि बरदहा घाटी भी नहीं पहुंच पाएगी और वह केवल यही कह रही थी, जयदीप शुक्ला ने मारा, जय मत मारो मुझे जयदीप, मत मारो जयदीप। यही आवाज़ उसके मुख से निकल रही थी और वह पीड़िता किसी कदर रीवा जीएमएच पहुंच गई, जहां हफ्तों जीवन मौत से संघर्ष करती रही और उसके बाद कोमा से लौट करके जब थाना परिसर में आई और कई बार उसने अपना बयान दर्ज कराना चाहा, अपनी रिपोर्ट दर्ज करानी चाहिए, लेकिन इस थाने में नहीं लिखी गई थी। अंततः एसपी महोदय रीवा के आदेश के बाद उसकी रिपोर्ट, उसका बयान दर्ज किया गया और तब जाकर के उसका आगे की कार्रवाई बढ़ी। इतना ही नहीं मित्रों, आपको यह भी बता दें कि उसको चार चार बार सीएम हेल्पलाइन शिकायत करनी पड़ी। उसका जब बयान लेना हुआ तो उसे यहाँ से सिरमौर थाने ले गया जाया गया और वहाँ महिला एसआई ने उसको यहाँ तक कहा कि तुम्हें यह कहना पड़ेगा कि तुम्हारी साड़ी मोटरसाइकिल में फंस गई थी, एक्सीडेंट होने के कारण से तुम्हारी यह स्थिति हुई थी, अगर ऐसा नहीं कहोगी तुम्हारे निजी पार्ट में डंडा डाल दूंगा। इस प्रकार जैसे शब्द का यूज किया था उस महिला एसआई ने और जिसकी भी शिकायत उसने सीएम हेल्पलाइन में की। इस प्रकार से मित्रों, वह पीड़िता आज पुनः आई है थाना परिसर डभौरा में, जहां कि इसके पूर्व उसका गिरफ्तारी वारंट था और गिरफ्तार पुलिस नहीं कर रही थी। जब उसने हाई कोर्ट से वॉइस रिकॉर्डिंग के लिए समय और वॉइस रिकॉर्डिंग के लिए वह आया, उसको बेल मिल गई और वह आया। उसी वॉइस रिकॉर्डिंग के दौरान पुलिस ने उसे गिरफ्तारी दिखा करके और अपनी फॉर्मेलिटी अदा करते हुए उसने इतिश्री समझ ली। बंधुओं, आपको यह भी बता दें कि वह खूंखार जयदीप शुक्ला नामक अपराधी जो कि मिलिट्री का जवान है, पुनः वह सर्विस कर रहा है, महीनों सर्विस कर रहा था और इस गिरफ्तारी वारंट के दौरान भी सर्विस कर रहा था और बार-बार धमकी दे रहा था महिला को कि तुम वापस ले लो, केस वापस कर लो, अन्यथा खैर नहीं। इतना नहीं ही नहीं मित्रों, आपको यह भी बता दें कि गिरफ्तारी कैंसिल हो गई, सॉरी, गिरफ्तारी वारंट के बाद उसकी जो बेल मिली थी उसके बाद वह बेल भी कैंसिल हो गई। और आपको दिखा दें, वह बेल जो कैंसिल किया माननीय उच्च न्यायालय ने, उसमें लिखा है, ये कहाँ है तुम्हारा कागज, ये जो बेल कैंसिल किया तो ये आपको मैं सामने पढ़ के बता रहा हूँ। Learned counsel for the state is directed to inform the police confirmed accordingly. इस प्रकार से मतलब पुलिस को ही यह आदेश है। इसके बावजूद अभी मैं टीआई साहब से बात करना चाहा, लेकिन टीआई साहब ने यह कहते हुए बात करने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा उस संबंध में मैं कोई भी बात नहीं करना चाहता जब तक न्यायालय पुनः गिरफ्तारी वारंट करके, गिरफ्तारी वारंट जारी करके और आदेशित नहीं करेगा, तब तक मैं दोबारा एक ही केस में गिरफ्तार नहीं कर सकता। इस प्रकार से कैमरे के सामने भी आने से उन्होंने इनकार कर दिया कि मैं कोई भी बयान नहीं देना चाहता। क्या खेल है, क्या मामला है, यह तो टीआई साहब ही जाने, लेकिन इतना जरूर है कहीं न कहीं पुलिस की भूमिका संदिग्ध है और इसी कारण से उसकी गिरफ्तारी के दौरान, गिरफ्तारी वारंट के दौरान भी वह सर्विस करता रहा है, आज सर भी सर्विस कर रहा है वह। आपको एक बात और बता दें मित्रों कि वह व्यक्ति पीड़िता को 20 अप्रैल को 10 बजे रात्रि फोन करके और अपशब्दों का प्रयोग करते हुए क्या क्या कहा वह स्वयं पीड़िता बताएगी। 20 अप्रैल को रात्रि को तकरीबन 10 बजे जो जयदीप शुक्ला ने फोन करके क्या धमकी दे रहा था?
धमकी में यही दे रहा था, गाली गलौज, गंदी गंदी गाली दे रहा था। फिर बोला कि पैसा ले लो, कुछ नहीं होने वाला इसका। मेरा दस लाख रुपए हाई कोर्ट में लग गया है, दस लाख तुम ले लो, दो चार लाख अपने पत्रकार को दे दो, नहीं तो तुम लोग अपनी खैर न समझो। अब जितना बच गई हो अब अब ना बच पाओगी और कुछ होना नहीं है।
क्या हमारे बारे में भी कुछ कह रहा था?
हाँ कह रहा था वो जो संपत लगे हैं ना तुम्हारे पीछे, उनको भी बोल दो दो चार लाख ले लें, और नहीं तो अपनी ज़िंदगी के लिए समझते रहें।
तो इस प्रकार से अपराधी जो है इतना खूंखार है कि हमारे द्वारा इस मामले को हाईलाइट किए जाने के कारण वह मेरे ऊपर भी जान से मारने जैसी धमकी दे चुका है। आप सुन रहे हैं कैमरे के सामने, लेकिन पुलिस है कि मानती नहीं। देखिए आगे क्या होता है। आज भी यह पीड़िता आई है और यह रिक्वेस्ट करने आई है टीआई साहब से कि उसकी गिरफ्तारी की जाए, लेकिन उनका कहना है कि जब तक कोर्ट आदेश नहीं जारी करेगा तब तक गिरफ्तारी वारंट जब तक मुझे नहीं मिलेगा तब तक मैं गिरफ्तार नहीं करूंगा। उसके बाद भी ये गिरफ्तार करते हैं कि नहीं, यह तो यही जाने। जब इतने दिन तक वह सर्विस करता रहा, उसे नहीं गिरफ्तार किए, पुनः वह सर्विस कर रहा है, फिर भी धमकी भी दे रहा है, अब ये गिरफ्तार करेंगे नहीं, यह तो इनका मामला है। संपत दास गुप्ता, रीवा से।